नमस्कार दोस्तों, Gyan Sagar चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से हम UP DELED के प्रथम सेमेस्टर के गणित विषय की कक्षाएँ प्रारंभ कर रहे हैं। तो ये पहली वीडियो है। इस वीडियो में हम समझेंगे संख्या, संख्यांक और संख्या के प्रकार। इनके बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं इनके बारे में। तो थोड़ा हम गणित के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि गणित विषय में संख्याओं का बड़ा महत्व होता है। बगैर संख्याओं के हम गणित के बारे में सोच भी नहीं सकते, उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते हम। तो प्रारंभ में गिनती के लिए जिन संख्याओं का उपयोग होता था उन्हें हम कहते थे प्राकृतिक संख्या। बाद में पूर्ण संख्याओं का विकास हुआ। पूर्ण संख्या, प्राकृतिक संख्या क्या होती है ये हम आगे चल के समझेंगे। फिलहाल हम संख्या के बारे में बात करते हैं कि संख्या क्या होती है। तो वस्तुओं की गिनती का जिससे पता चले उसे संख्या कहते हैं। ये सबसे सरल डेफिनेशन है, ये आप समझ लीजिए, ठीक है। अगर किताबी लैंग्वेज की बात करें तो आप ये याद कर सकते हो कि संख्या एक गणितीय मान है जिसका उपयोग गणना या मापन के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये होती है आपकी संख्या, समझ आ गया होगा। अब बात करें आगे, संख्यांक क्या होता है? तो संख्यांक का अर्थ होता है संख्याओं को लिखने के लिए प्रयुक्त अंक, ठीक है। संख्याओं को लिखने के लिए जिन संकेतों का उपयोग किया जाता है उसे हम कहते हैं संख्यांक। जैसे मैंने बोला चार, पाँच, छः, इन्हें लिखेंगे कैसे, क्या संकेत है इसका, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आपको बताया है, देखिए जैसे हम चार की बात करें तो चार को हम ऐसे लिखते हैं, पाँच की बात करें पाँच को ऐसे लिखते हैं, छः की बात करें छः को ऐसे लिखते हैं। तो ये क्या है, संकेत है। चार का संकेत ये है, पाँच का ये है, छः का ये है, ठीक है। तो इन्हें हम कहते हैं संख्यांक। और भी अच्छी तरीके से समझते हैं, चलिए देखिए यहाँ पे एक से नौ तक की संख्याओं के संकेत दिए हुए हैं अलग-अलग लिपियों में। जैसे यहाँ पे पहली आपकी ये जो है देवनागरी लिपि दे रखी है, यहाँ पे ये पहली लिपि है आपकी देखना देवनागरी जो है, ठीक है। इसमें एक से नौ तक की संख्याओं के संकेत दे रखे हैं। दूसरे नंबर पे यहाँ पे ये रोमन दे रखी है, रोमन भी एक से नौ तक की संख्याओं के संकेत हैं। फिर यहाँ पे ये तीसरी आपकी अरबी है, अरबी में एक से नौ तक की संख्याओं के संकेत ये हैं।
अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय की, तो अंतर्राष्ट्रीय में आपके जो संकेत हैं वो कुछ इस तरीके से होते हैं, ठीक है। बाद में जब जीरो का विकास भारतीयों ने कर लिया तो हर प्रकार की छोटी बड़ी संख्याओं को लिखना संभव हो गया, ठीक है। लेकिन शुरुआत में जब जीरो का विकास नहीं हुआ था तब हम केवल एक से नौ तक की संख्याओं का उपयोग करते थे। ये चीज़ों को आगे समझते हैं। अब बात करेंगे हम संख्याओं के प्रकार। सबसे पहले बात करते हैं हम प्राकृतिक संख्या की। प्राकृतिक संख्या को इंग्लिश में हम नेचुरल नंबर्स कहते हैं, ठीक है। प्राकृतिक संख्याएं कौन सी होती हैं, बात करें ये, तो गिनती के लिए जिन संख्याओं का हम उपयोग करते हैं वो आपकी प्राकृतिक संख्या होती हैं। कौन कौन सी? तो गिनती की जो संख्याएं जो एक से शुरू होकर अनंत तक जाएं उन्हें हम कहते हैं प्राकृतिक संख्याएं, ठीक है। प्राकृतिक संख्याओं को एन से डिनोट करते हैं हम। जैसे यहाँ पे एन बराबर one two three four five six dot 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 लिखा हुआ है, मतलब ये संख्याएं जो हैं आपकी वो अनंत तक जा सकती हैं, ठीक है। कहाँ तक जा सकती हैं? अनंत तक। ये साइन होता है अनंत का, ऐसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे और थोड़ा समझते हैं, जैसे सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है, इससे छोटी कोई प्राकृतिक संख्या नहीं होती। बड़ी की बात करें तो आप जितनी लिख सकते हो उतनी लिख लो, अनंत तक जाती हैं ये, ठीक है। तो सबसे छोटी आपकी प्राकृतिक संख्या एक होती है और बड़ी की बात करें तो आप अनंत तक लिखते जाओ, ठीक है। प्राकृतिक संख्या क्या होती है समझ आ गया होगा कि गिनती के लिए जिन संख्याओं का हम उपयोग करते हैं जो एक से स्टार्ट होकर अनंत तक जाएं उन्हें हम कहते हैं प्राकृतिक संख्या, और प्राकृतिक संख्या को हम एन से डिनोट करते हैं। आइए आगे समझते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने तीन प्राकृतिक संख्या ली हुई है, जैसे तीन, चार और पाँच। यहाँ पे मैंने संख्या इसलिए ली है कि कुछ और चीज़ें आपको बतानी है। जैसे यहाँ पे ये चार लिया हुआ है तो चार के पहले वाली जो संख्या होती है ये वाली, इसे हम कहते हैं यहाँ पे पूर्ववर्ती संख्या, और चार के बाद वाली जो संख्या है आपकी ये, इसे हम कहते हैं अनुवर्ती संख्या, ठीक है। तो पूर्ववर्ती संख्या क्या होती है, अनुवर्ती संख्या क्या होती है, ये आपके समझ आ गया होगा। संख्या के पहले वाली संख्या को हम पूर्ववर्ती संख्या कहते हैं और संख्या के बाद वाली संख्या को हम अनुवर्ती संख्या कहते हैं, ठीक है। एक किसी भी प्राकृतिक संख्या की अनुवर्ती संख्या नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। आप ये मत समझिएगा कि जीरो की अनुवर्ती संख्या एक है, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो अगर हम बात करें जैसे यहाँ पे एक, तो एक की अनुवर्ती संख्या क्या है दो, दो की अनुवर्ती संख्या क्या है तीन, इस तरीके से। अगर पूर्ववर्ती की बात करें तो यहाँ पे दो की पूर्ववर्ती क्या होगी आपकी एक, दो की पूर्ववर्ती एक और एक की अनुवर्ती दो, इस तरीके से। समझ आ गया पूर्ववर्ती क्या होती है, अनुवर्ती क्या होती है। चलिए अब बात करें हम पूर्ण संख्या की। पूर्ण संख्या को इंग्लिश में होल नंबर बोलते हैं।
जब हम प्राकृतिक संख्याओं में जीरो को भी शामिल कर लें तो उसे हम कहते हैं पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या को हम W से डिनोट करते हैं, W से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है W बराबर जीरो एक दो तीन चार डॉट डॉट डॉट, मतलब ये भी आपकी अनंत तक जाती है। ठीक है, कहाँ तक जाती है ये? अनंत तक। तो पूर्ण संख्या क्या होती है? जिसमें हम जीरो को शामिल कर लें। और प्राकृतिक संख्या क्या होती है? जो आपकी एक से स्टार्ट हो। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या की बात करें तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या होती है आपकी जीरो। प्रत्येक प्राकृतिक संख्या आपकी पूर्ण संख्या होती है, लेकिन प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं हो सकती। जैसे जीरो आपकी प्राकृतिक संख्या नहीं है। सबसे बड़ी पूर्ण संख्या की बात करें तो अनंत है, आप कुछ भी लिख दीजिए, ठीक है। और सबसे छोटी की बात करें तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या है आपकी जीरो। पूर्ण संख्या क्या होती है, क्लियर है? चलिए अब बात करें पूर्णांक संख्याएं। अच्छा, इंटीजर नंबर्स, इनको समझने से पहले यहाँ पे ये फोटो लगाए, इसे आप समझिए। यहाँ पे एक नंबर लाइन दे रखी है जिसपे यहाँ बीच में जीरो है और इधर की साइड में आपके जो नंबर है वो पॉजिटिव नंबर है और इधर की साइड में जो नंबर है वो आपके नेगेटिव नंबर है, ठीक है। तो पूर्णांक संख्याएं दो भागों में बटी होती हैं, एक धन पूर्णांक और एक ऋण पूर्णांक। इतना आप समझ गए होंगे, धन पूर्णांक वो होते हैं जो आपके पॉजिटिव नंबर हैं और ऋण पूर्णांक वो होते हैं जो आपके नेगेटिव नंबर हैं। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है धन पूर्णांक कि सभी प्राकृतिक संख्याओं को हम धन पूर्णांक बोलते हैं। जैसे one two three four five six dot dot dot, ठीक है। अगर बात करें ऋण पूर्णांक की तो minus one minus two minus three minus four, इस तरीके से डॉट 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 कर दो इसे भी। तो पूर्णांक संख्या क्या होती है, क्लियर है। जीरो से पॉजिटिव की ओर जाएंगे तो वो आपके धन पूर्णांक कहलाएंगे और जीरो से नेगेटिव की ओर जाएंगे तो वो आपके ऋण पूर्णांक कहलाएंगे। यहां तक क्लियर है। आगे बात करते हैं परिमेय संख्या। परिमेय संख्या क्या होती है? तो जिसे P व Q के रूप में व्यक्त किया जा सके और जहां पे P व Q पूर्णांक हो उन्हें हम कहते हैं परिमेय संख्या। कैसे? जैसे यहाँ पे ये संख्या लिखी हुई है, चार बटे पाँच है, छः बटे सात है, आठ बटे सात है, डॉट डॉट डॉट, और भी आगे आप लिख सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा एक बटे एक बटे दो। तो ये आपकी क्या है? परिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि ये p बटा क्यू के रूप में है और यहाँ पे पूर्णांक भी है, ठीक है। या फिर मैंने लिखा आपका चार बटे तीन है, या फिर नौ बटे दो है, या और भी आप लिख सकते हो अलग अलग तरीके से। तो रेशनल नंबर क्या होते हैं समझ आ गया होगा, पूर्णांक संख्या क्या होती है, परिमेय संख्या क्या होती है। अब बात करें आगे अपरिमेय संख्या के बारे में, इरेशनल नंबर। तो वे संख्याएं जिन्हें हम पी व क्यू के रूप में व्यक्त ना कर सकें उन्हें हम कहते हैं अपरिमेय संख्याएं, इरेशनल नंबर। कैसे? जैसे पाई होता है, क्या होता है? पाई। पाई लिया, पाई क्या है? पाई एक अपरिमेय संख्या है। या फिर रूट में कोई संख्या ले लो, रूट थ्री है, या फिर रूट फाइव है, या फिर रूट तीन बटा दो है, इस तरीके से, ठीक है। इन्हें हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। अगर पाई की आप वैल्यू लिख दोगे बाईस बटा सात, तो ये आपकी अपरिमेय संख्या नहीं है, ये परिमेय संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमारी पी व क्यू के रूप में नहीं है, इसलिए इन्हें हम कहते हैं अपरिमेय संख्या। तो वे संख्याएं जिन्हें पी व क्यू के रूप में व्यक्त ना कर सकें उन्हें हम कहते हैं अपरिमेय संख्याएं। आगे समझते हैं भाज्य संख्याएं। भाज्य संख्याएं क्या होती हैं? तो वे संख्याएं जिनमें एक के अलावा किसी और संख्या से भी भाग जा सके वो कहलाती हैं आपकी भाज्य संख्याएं। जैसे यहां पे मैंने लिया आपका आठ, क्या लिया मैंने? आठ लिया यहां पे, ठीक है। तो आठ में आपका एक से डिवाइड जाएगा, ठीक है, इसके अलावा दो से डिवाइड जाएगा, इसके अलावा चार से डिवाइड जाएगा, ठीक है। तो इन संख्याओं से इसमें डिवाइड जा सकता है। तो ये क्या है? भाज्य संख्या है। अगर बात करें यहां से, मैंने लिया यहां पे नाइन, तो नाइन में आपका एक का भी जाएगा, नाइन में आपका तीन का भी जाएगा, ठीक है। तो वे संख्याएं जिनमें एक के अलावा किसी और संख्या से भी भाग जाए भाज्य संख्याएं कहलाती हैं। और ले लो यहाँ पे सोलह संख्या ली मैंने, सोलह में एक का जा रहा है, सोलह में चार का जा रहा है, ठीक है, सोलह में आठ का जा रहा है, इस तरीके से। आगे बात करें अभाज्य संख्याएं। अभाज्य संख्याएं कौन सी होती है? जिनमें एक और स्वयं के अलावा किसी दूसरी संख्या से भाग ना जाए, उन्हें हम कहते हैं अभाज्य संख्याएं। जैसे मैंने यहां पे लिया पांच, क्या लिया यहां पे मैंने? पांच लिया, इस तरीके से। तो पांच की जब बात करेंगे तो इसमें केवल एक से जाएगा और पाँच से जाएगा। इनके अलावा और तीसरी संख्या से इनमें डिवाइड नहीं जा सकता है। या फिर यहाँ पे मैंने ले लिया आपका 11, इसमें भी एक का जाएगा या फिर 11 का जाएगा। यहाँ पे अगर मैं लेता हूँ नाइन, तो नाइन में आपका एक का भी जा रहा है, तीन का भी जा रहा है और नाइन का भी जा रहा है। तो ये आपकी क्या है, भाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या इसे हम नहीं कह सकते। या फिर यहाँ पे मैं सात लेता हूँ तो सात में एक का जाएगा या फिर सात का जाएगा केवल। तो ये भी आपकी क्या है, ये आपकी अभाज्य संख्या है। तो भाज्य संख्या क्या होती है, अभाज्य संख्या क्या होती है, दोनों चीज क्लियर है। अब आगे बात करते हैं सह अभाज्य संख्या। तो सह अभाज्य संख्या क्या होती है, तो वे दो संख्याएं जिनमें एक के अलावा और कोई कॉमन गुणनखंड ना हो, उन्हें हम कहते हैं सह अभाज्य संख्याएं। कैसे? जैसे यहाँ पे मैं दो संख्या लेता हूँ, एक मैंने ली यहाँ पे आपकी नौ और दूसरी ले मैंने यहाँ पे सोलह, ठीक है। तो इनके अगर हम गुणनखंड करें तो one multiply three multiply three, ठीक है। और इसके अगर मल्टीप्लाई गुणनखंड करें तो one multiply four multiply four, ठीक है। तो यहाँ पे जो कॉमन गुणनखंड है वो है आपका केवल एक, इसके अलावा और कोई कॉमन नहीं है। तो इस तरीके की जो संख्याएं होती हैं उन्हें हम कहते हैं सहअभाज्य संख्याएं। ये क्लियर है, ठीक है। तो आज हमने इनके बारे में समझा कि संख्या क्या होती है, संख्यांक क्या होते हैं और संख्याओं के प्रकार कितने होते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं ये चीज़ें आपके अच्छे से समझ में आई होंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या चीज़ नहीं समझ में आई, वो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।